लेकिन उसके पहले सीधे मनीषा जी आपके पास आते हुए, जो दर्शक हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं, जो टीवी स्क्रीन देख रहे हैं, चंद्र ग्रहण देश के अलग अलग हिस्सों में शुरू होने जा रहा है, उनके लिए क्या जानकारी देंगी, वो क्या करें क्या ना करें?
चंद्र ग्रहण से जुड़ी हुई ग्रहण जब भी आते हैं तो हम चार चीजों का महत्व जो है वो बताया गया है, स्नान, जप, तप और दान।
ठीक है,
अब स्नान जो है वो कुछ लोग पहले करते हैं, कुछ लोग अब जैसे ही चंद्र ग्रहण कंप्लीट होगा तो उसके बाद भी लोग स्नान करेंगे, कुछ इस दौरान भी जो है वो हम देखेंगे तीर्थ स्थल पे लोग स्नान कर रहे होते हैं। उसके बाद आता है जप, तो आप शिव चालीसा का पाठ, शिव कवच का पाठ, ओम नमः शिवाय का जाप जो है वो आप कर सकते हैं। बहुत से लोग जो हैं इस वक्त अपने ऑफिस से घर भी जा रहे होंगे, तो आप चाहें तो अपने कार में या अपने फोन पर ही आप शिव कवच या शिव चालीसा यूट्यूब पर प्ले कर सकते हैं, उसे सुन सकते हैं अगर पढ़ना मुमकिन ना हो तो।
बिल्कुल।
ये तपस्या ही है कि कुछ खाया ना जाए, क्योंकि त्याग का बहुत बड़ा महत्व है, बहुमूल्य मंत्र है। त्याग क्या है? सांस लेने के लिए भी तो सांस छोड़नी पड़ती है ना, तो अगर कुछ घंटे खाने के बिना अगर रहा जाए तो क्यों नहीं पॉसिबल होगा। और साथ ही साथ देखिए, जब तक ये ग्रहण चल रहा है तब तक तो कम से कम हमें नहीं खाना चाहिए।
कितने देर तक?
और साथ ही साथ जो लोग सूतक का पालन करते हैं, सूतक के सारे सख्त नियमों का पालन करते हैं, तो वो अक्सर जो है सूतक में भी कुछ नहीं खाते पीते।
हम्म, सूतक की शुरुआत तो दिन से ही हो गई है, लेकिन इस वक्त ठीक है, बिल्कुल सुबह से ही हो गई है जी।
जी, सुबह से। और लास्ट चीज आपको मैं कहना चाहूंगी जो है दान। तो दान जो है वो आप पहले भी कर सकते हैं, इस दौरान भी कर सकते हैं और ग्रहण के बाद भी कर सकते हैं। सफेद चीजों का अगर दान करेंगे जैसे कि चीनी, चावल, दूध, तो सबसे शुभ रहेगा।
तो वो चंद्र ग्रहण के बाद दान करने का मतलब स्नान के बाद उसके बाद दान करने का कार्यक्रम शुरू करें।
देखिए, बहुत सी बहुत सी चीजें जो है वो कही गई हैं। अगर आप पहले किसी को दान करना चाहते हैं कि यानी कि सूतक काल में भी अगर आप ये दान करना चाहें तो किसी ना किसी हेल्पर को जो है वो आप कर सकते हैं।
हाँ,
अपने घर में जो लोग डोमेस्टिक हेल्प हमारे काम करती हैं उन्हें दे सकते हैं।
मदद कर सकते हैं, ठीक है।
ग्रहण के दौरान आप चाहो तो जो है वो सपोर्ट स्टाफ है, सफाई कर्मचारी है, इनको भी दे सकते हो। उसके बाद जो है वो किसी जरूरतमंद को दान तो
मनीषा कौशिक जी, चंद्र ग्रहण के समापन के साथ ही अब आप अपनी बात को किस तरह से आगे बढ़ाएंगे?
जी, मैं पहले ये बात करना चाह रही थी कि चंद्र ग्रहण से लोग डरते क्यों हैं, क्योंकि ज्योतिष में हम जो है वो चंद्रमा हम कहते हैं कि मन का कारक है, हमारी माँ का कारक है। और आपने कितने खूबसूरत तरीके से बताया कि बचपन में हम उसे मामा की तरह और जवानी में महबूब की तरह और बुढ़ापे में जो है हम पूजा पाठ से जोड़ देते हैं।
बॉलीवुड का तो बहुत बड़ा बाजार भी चला है चंद्रमा के भरोसे, यह हमें भूलना नहीं चाहिए।
जी बिल्कुल। तो हम जब ग्रहण की बात करते हैं तो उसका सरल अर्थ है पकड़ लेना, कंज्यूम करना, खा लेना। तो हमें लगता है कि कहीं इन चीजों को कोई खा तो नहीं रहा, तो इसलिए शायद हमने बचपन से इतनी सारी कहानियां सुनी हैं तो डर लगता है कि ग्रहण आया है, ना जाने क्या करेगा।
हम्म,
पर ऐसा नहीं है कि हर बार जो है
अच्छा, ये तस्वीर आपके जस्ट बगल में है, तो अब धीरे धीरे चल चांद गगन में उन्नीस सौ उनसठ में पिक्चर आई थी लव मैरिज, मुझे याद आ गया इन तस्वीरों को देख, देखते ही आपके साथ।
जी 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 जी
तो अब मतलब ऐसा हो जाएगा कि धीरे धीरे चल चांद गगन में अब ये अपने, अपने पूरे रूप में आ जाएगा थोड़ी देर के बाद।
देखिए, ये डिपेंड करता है कि ये कहाँ की तस्वीर है, मुझे ये नहीं समझ में आ पा रहा है कि ये पूरा जो है वहां पे आएगा या नहीं आएगा, बट आगे जाके ये हाँ, क्योंकि ये, ये बैकवर्ड्स की तरह, हाँ, ये ये कहीं ना कहीं जो है वो मुझे अब थोड़ा कम होता हुआ जो है वो नजर आ रहा है।
मुझे लग रहा है ये गुवाहाटी या गंगा सागर की तस्वीर है। जी, गुवाहाटी की है, गुवाहाटी की।
बट जब हम बात कर रहे थे ग्रहण की, तो ग्रहण में हमने, मैंने पहले भी बात करी कि स्नान, जप, तप और दान का महत्व है। अब आप कहीं जो है वो किसी तीर्थ स्थल से दूर रहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, घर पे अगर स्नान करेंगे तो घर में ही गंगा जल रखा है, कोई और पवित्र जल, हाँ, तो पवित्र जल जो मिलाकर आप नहा स्नान कर सकते हैं।
हाँ, अब खत्म होने के बाद, बिल्कुल।
स्नान करना मुमकिन ना हो तो कम से कम अपने ऊपर छींटे जरूर दे दीजिए। जाप जो है वो मैंने पहले भी कहा, मंत्रों का गलत उच्चारण करने से बेहतर है कि उन्हें सुन लिया जाए। सुनने में ही भी हमें उतना ही ज्ञान जो है वो उसकी पॉजिटिविटी मिलेगी जितना कि हम खुद बोलकर उन्हें करते।
बिल्कुल।
तप यानी कि तपस्या। आप तपस्या ये नहीं कि हम आंख मूंद कर जो है वो बैठ जाएं और ध्यान समाधि लगाकर बैठें, पर कोशिश कीजिए, क्योंकि मन की बात हो रही है, चंद्रमा जो है वो हमारे मन का कारक है, तो किसी का दिल ना दुखाएं। कोई मानता है तो उसका साथ दीजिए, अपने जो है वो अपने ओपिनियंस अपने तक रखिए, और कोई नहीं मानता तो उस पर दबाव मत बनाइए कि आपको नहाना ही है, आपको ये करना ही है। करना चाहते हैं तो बहुत अच्छी बात है। दान, दान जितना किया जाए, वो चंद्र ग्रहण हो या ना हो, दान जरूरतमंद को किया जाए, पात्र को किया जाए, कुपात्र को ना किया जाए तो हमेशा लगता है।